नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल चुनाव की चर्चा में बहुत बहुत स्वागत है। जौनपुर में समाजवादी पार्टी के नेता लालजी यादव की हत्या हो जाने के बाद जौनपुर की सियासत काफ़ी गर्मा गई है। पूर्व कैबिनेट मंत्री पारसनाथ यादव ने पुलिस प्रशासन को खुला चैलेंज दे दिया है। जौनपुर में लालजी यादव को बदमाशों ने गोली मारकर हत्या कर दी, जिसके बाद पूर्व कैबिनेट मंत्री और उत्तर प्रदेश के बड़े दिग्गज नेता पारसनाथ यादव ने खुला चैलेंज दे दिया है। पारसनाथ यादव ने कहा, अगर पुलिस प्रशासन और जिला प्रशासन जल्द कार्रवाई नहीं की तो जौनपुर की सड़कों पर खून बहेगा। आपको बता दें कि लालजी यादव के हत्या के बाद समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता बहुत आक्रोश में हैं और समाजवादी पार्टी के सभी नेता और पूर्व कैबिनेट मंत्री पारसनाथ यादव ने भाजपा पे बड़ा हमला बोला है। पारसनाथ यादव ने कहा है कि देश ने भाजपा को प्रचंड बहुमत दिया है, लेकिन इसके बाद भी हर रोज सूबे में एक न एक हत्या हो रही है। पारसनाथ यादव ने पुलिस को खुला चैलेंज देते हुए कहा कि अगर इस हत्या का खुलासा जल्द नहीं किया गया तो जौनपुर के सड़कों पर खून बह जाएगा। आपको बता दें कि पूर्व कैबिनेट मंत्री पारसनाथ यादव उत्तर प्रदेश के एक बड़े दिग्गज समाजवादी नेता हैं और जौनपुर से कई बार विधायक और सांसद भी रह चुके हैं। पारसनाथ यादव ने पुलिस प्रशासन और जिला प्रशासन को खुला चैलेंज दिया है। पारसनाथ यादव के चैलेंज देने से सियासत, सूबे की सियासत में काफ़ी गर्मा गई है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।